बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा लेक्चर विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में है। जैसे आप जानते हैं कि विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो एक बहुत पॉपुलर ऑपरेटिंग सिस्टम है। यूजुअली लोग समझते हैं कि ये पीसीज़ के लिए बहुत कॉमनली यूज़ होता है, लेकिन इसके अलावा इसकी कई क्रॉस प्लेटफॉर्म इम्प्लीमेंटेशंस एग्जिस्ट करती हैं। आपको कुछ मोबाइल डिवाइसेस भी मिलेंगे जहाँ पे विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ होता है, कुछ सर्वर कंप्यूटर्स भी मिलेंगे, कुछ सुपर कंप्यूटर्स भी ऐसे मिलेंगे जहाँ पे विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ होता है। ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में आपने पढ़ा होगा। ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो एक मैनेजर का काम करता है। एक प्रोसेस को रन करने के लिए, एक प्रोग्राम को रन करने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के रिसोर्सेज चाहिए। रिसोर्सेज क्या हैं? मेमोरी है, डिस्क है और मुख्तलिफ़ किस्म के रिसोर्सेज हैं जो उस प्रोसेस को चाहिए अपनी एग्जीक्यूशन परफॉर्म करने के लिए, एग्जीक्यूशन कंप्लीट करने के लिए। तो ऑपरेटिंग सिस्टम का यही काम होता है कि वो हर प्रोसेस के बीच में रिसोर्सेज को जो है आर्बिट्रेट करता है, उनको स्केड्यूल करता है और देखता है कि बीच में किसी किस्म के कॉन्फ्लिक्ट्स ना आए। तो विंडोज़ भी ऑफ कोर्स यही काम करता है, लेकिन विंडोज़ ये जो रिसोर्स मैनेजमेंट का काम कर रहा है उसके अंदर कुछ इसके यूनिक फ़ीचर्स हैं जो कि उसकी स्ट्रेंथ समझे जाते हैं। हम उन्हीं चीज़ों को थोड़ा सा डिस्कस करेंगे कि विंडोज़ के अंदर जो उसके रिसोर्स मैनेजमेंट के लिहाज से जो फ़ीचर्स हैं वो क्या हैं, उन फ़ीचर्स को हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। तो आइए वो फ़ीचर्स देखते हैं कौन कौन से फ़ीचर्स हैं। सबसे पहले हम कुछ मेमोरी मैनेजमेंट की बात करते हैं। मेमोरी मैनेजमेंट जो है ये किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम का एक बहुत वाइटल फीचर है, यानी कि एक प्रोसेस ने जब रन करना है तो उस प्रोसेस ने मेमोरी के अंदर रिजाइड करना है। आ, सारा का सारा प्रोसेस मेमोरी के अंदर पड़ा होगा, मेमोरी में से उसकी इंस्ट्रक्शंस फैच होंगी और एग्जीक्यूट होंगी। जब तक वो मेमोरी में नहीं आता वो एग्जीक्यूट नहीं हो सकता। लेकिन आपको पता होगा कि जो मॉडर्न ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं उसके अंदर इस कॉन्सेप्ट को मज़ीद एक्सटेंड किया गया। उसके अंदर एक कॉन्सेप्ट एग्जिस्ट करता है of virtual memory system. Virtual memory system के अंदर ऐसा होता है कि पूरे का पूरा प्रोसेस जो है वो मेमोरी के अंदर नहीं आता। उससे जो पिछले पुराने ऑपरेटिंग सिस्टम्स थे उसके अंदर ऐसा होता था कि पूरे का पूरा प्रोसेस जो है वो मेमोरी के अंदर लोड किया जाता था। लेकिन जो वर्चुअल मेमोरी सिस्टम्स हैं उसके अंदर पूरा प्रोसेस मेमोरी के अंदर लोड नहीं होता। उस प्रोसेस को कई पीसेस के अंदर डिवाइड कर लिया जाता है। उन पीसेस को या तो पेजेस कहते हैं या सेगमेंट्स कहते हैं, और फिर उनमें से आ, कुछ पीसेस को मेमोरी के अंदर लोड किया जाता है। अगर किसी ऐसे पीस की ज़रूरत पड़े जो डिस्क के ऊपर है तो उसको डिस्क में से स्वैप कर लिया जाता है। डिस्क में से उसको मेमोरी में ले जाते हैं और मेमोरी में से कोई पीस उठा के उसकी जगह वापस डिस्क में ले जाते हैं। इस तरह से एक बड़ा process even larger than the memory space process जो है उसको भी रन किया जा सकता है। तो इसको हम कहते हैं वर्चुअल मेमोरी सिस्टम। तो विंडोज़ आपको पता है कि ये वर्चुअल मेमोरी सिस्टम है।
विंडोज़ के अंदर बड़ी इंटीग्रेट किस्म की वर्चुअल मेमोरी सिस्टम की सपोर्ट मौजूद है। कई मुख्तलिफ़ किस्म के data structures Windows operating system बनाता है for supporting the virtual memory system. Of course ये वर्चुअल मेमोरी सिस्टम जो है ये हार्डवेयर सपोर्ट करता है, लेकिन ऑपरेटिंग सिस्टम का काम होता है कि उसके अकॉर्डिंगली उसको जो रिक्वायर्ड डेटा स्ट्रक्चर हैं उस वर्चुअल मेमोरी सिस्टम को मैनेज करने के लिए उनको बनाए और उनको मैनेज करे और उससे एसोसिएटेड सर्विसेज भी प्रोवाइड करे। तो इस प्रोसेस को थोड़ा सा देखते हैं। इधर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे डिस्क पे शो की हुई है। डिस्क के अंदर एक प्रोसेस जो है वो एग्जिस्ट करता है और उस प्रोसेस को कई पीसेस के अंदर डिवाइड कर लिया जाता है, नंबर ऑफ पीसेस के अंदर डिवाइड कर लिया जाता है। ये पीसेस जो हैं या तो पेजेस कहलाते हैं या सेगमेंट्स कहलाते हैं। फिर इनमें से कुछ पीसेस को मेमोरी के अंदर लोड कर लिया जाता है। सारे पीसेस नहीं लोड होते, कुछ पीसेस जो हैं वो मेमोरी के अंदर आ गए और प्रोसेस की एग्जीक्यूशन स्टार्ट हो जाती है। और फिर इसके बाद अगर कोई ऐसा पीस हमें ज़रूरत पड़ती है जो कि मेमोरी के अंदर नहीं है, तो उस पीस को उठा के मेमोरी में लाने के लिए पहले जगह बनाने के लिए यहाँ से कोई एक पीस सेलेक्ट किया जाता है, उसको वापस डिस्क पे लेके जाएंगे और जो हमें नया पीस चाहिए वो उसकी जगह आ जाता है। इसको कहते हैं स्वैपिंग। तो जो operating systems virtual memory system support करते हैं वो इस प्रिंसिपल के ऊपर काम करते हैं। इस प्रिंसिपल को यूज़ करते हुए बहुत अगर कोई लार्ज प्रोसेसेस भी हैं, even larger than the memory space, वो वाले प्रोसेसेस भी जो हैं रन किए जा सकते हैं with a smaller memory space. ये जो सारा प्रोसेस वर्चुअल मेमोरी सिस्टम का चल रहा है ये यूज़र से हिडन है, प्रोग्रामर से हिडन है, ट्रांसपेरेंट जिसको हम एक्सेस कहते हैं, ट्रांसपेरेंट एक्सेस है। यानी कि एक जो एड्रेस यूज़र ने, प्रोग्रामर ने स्पेसिफाई किया, प्रोग्रामर को ये नहीं पता ये एड्रेस डिस्क में है या ये एड्रेस जो है वो मेमोरी में है। सारी मैपिंग जो है वो ऑपरेटिंग सिस्टम खुद से करके देगा। अगर वो मेमोरी में है, मेमोरी से उठा के उसको डिस्क पे लेके आए, अगर डिस्क पे है तो डिस्क से उठा के उसको मेमोरी पे लेकर आएगा, मेमोरी में फिर वो रेफ़र होगा, उसके लिए एड्रेस ट्रांसलेशन भी ऑपरेटिंग सिस्टम करेगा और ये सारा प्रोसेस जो है ये यूज़र से हिडन होगा। इस चीज़ को हम कहेंगे ट्रांसपेरेंट एक्सेस। इसके अलावा विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करता है। प्रोटेक्शन का मतलब ये है कि कोई एक प्रोसेस जो है किसी दूसरे प्रोसेस की मेमोरी के साथ जो है इंटरफेयर नहीं कर सकता। एक प्रोसेस अगर किसी वजह से उसके अंदर कोई ऐसा पॉइंटर आप यूज़ करते हैं और उसको कोई गलत वैल्यू असाइन कर देते हैं, अब वो पॉइंटर जो है किसी दूसरे प्रोसेस की मेमोरी को पॉइंट करना शुरू कर देता है और उसको एक्सेस करने की कोशिश करता है, तो वहाँ पे विंडोज़ जो है वो एक्सेप्शन जनरेट करेगी। उस प्रोसेस को, एक प्रोसेस को किसी दूसरे प्रोसेस की मेमोरी को इनएडवर्टेंटली एक्सेस नहीं करने देगी।
गलती से। इनएडवर्टेंटली का मतलब है गलती से। लेकिन अदरवाइज़ अगर प्लान्ड है और उस प्रोसेस के पास प्रिविलेजेस हैं दूसरे प्रोसेस की मेमोरी को एक्सेस करने के लिए, फिर उसको अलाउ किया जा सकता है। लेकिन विदाउट प्रिविलेजेस किसी प्रोग्रामिंग मिस्टेक की वजह से, किसी गलती की वजह से वो किसी दूसरे प्रोसेस की मेमोरी को एक्सेस करने दे, तो ऐसा विंडोज़ हरगिज़ नहीं करने देती। और इसके अलावा जो वर्चुअल मेमोरी स्पेस है वो बहुत ह्यूज है, यानी कि अगर आपकी मेन मेमोरी जो है वो एट जी बी की है या सिक्सटीन जी बी की है, तो सिर्फ आप सिक्सटीन जी बी के प्रोसेसेस नहीं लोड कर सकते, आप इससे कहीं ज़्यादा बड़े प्रोसेसेस लोड कर सकते हैं, क्योंकि एक्चुअली प्रोसेस ने कहाँ लोड होना है, डिस्क स्पेस पे लोड होना है। आपकी डिस्क स्पेस पे डिपेंड करता है कि आप कितने बड़े प्रोसेसेस जो हैं उनको लोड कर सकते हैं। प्रोसेस सारा क्योंकि डिस्क स्पेस पे पड़ा हुआ है, जस्ट उसका एक पोर्शन मेन मेमोरी के अंदर लोड होगा। अगर मेन मेमोरी ज़्यादा है तो हो सकता है कि ज़्यादा पोर्शन लोड हो, उस वजह से हो सकता है प्रोसेस फास्टर भी चले, लेकिन आप थ्योरेटिकली बहुत बड़े बड़े प्रोसेसेस को लोड कर सकते हैं और उसकी लिमिटेशन जो है वो एक्चुअली आपके डिस्क स्पेस के ऊपर डिपेंड कर रही होती है। आगे चलते हैं दूसरे पॉइंट के ऊपर। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम का, वो उसका फाइल मैनेजमेंट सिस्टम है। फाइल मैनेजमेंट सिस्टम को आप समझ सकते हैं कि उसके अंदर नेम्ड फाइल सिस्टम है। नेम्ड फाइल का मतलब कि आप हर फाइल्स को नेम्स असाइन कर सकते हैं, लॉजिकल नेम्स असाइन कर सकते हैं, लॉन्ग नेम्स असाइन कर सकते हैं। विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर 255 कैरेक्टर्स तक का फाइल नेम हो सकता है, तो आप उसके बड़े डिस्क्रिप्टिव किस्म के नाम रख सकते हैं। और फिर एक सिंगल लेवल नहीं है, यानी कि एक ही लेवल हो जहाँ पे सारी फाइल सेव हो रही हों, इस तरह नहीं है, मल्टीपल लेवल्स हैं, हायरार्किकल स्ट्रक्चर है, यानी कि एक रूट डायरेक्टरी है, रूट डायरेक्टरी के अंदर मज़ीद डायरेक्टरीज हैं, उनके अंदर मज़ीद डायरेक्टरीज हैं, इस तरह से एक हायरार्किकल ट्री बन सकता है। और उस पूरे डायरेक्टरी स्ट्रक्चर का, तो उस पूरे डायरेक्टरी स्ट्रक्चर को operating system, Windows operating system जो है वो सपोर्ट कर रहा है। फिर इन फाइल्स को एक्सेस करने के लिए ऑफ कोर्स प्रोग्रामर को ज़रूरत पड़ती है। इन फाइल्स को एक्सेस करने के लिए Windows of course number of APIs provide करेगी, फंक्शंस प्रोवाइड करेगी। उन फंक्शंस की मदद से आप फाइल्स को एक्सेस कर सकते हैं। अब फाइल्स को एक्सेस करने का भी मुख्तलिफ़ तरीके होते हैं। एक तो तरीका है कि फ़ाइल्स को आप सीक्वेंशली एक्सेस करें। दूसरा तरीका यह है कि आपको एक फ़ाइल के अंदर कोई एक सर्टन पोजीशन पता है, आपको पता है कि उस पोजीशन के ऊपर डेटा पड़ा हुआ है, तो आप उस पोजीशन के ऊपर डायरेक्टली पहुंच जाएं रैंडम एक्सेस के थ्रू। तो जो विंडोज़ के ए पी आईज़ हैं वो दोनों चीज़ों को सपोर्ट करती है।
इसके अलावा प्रोसेसर्स, नंबर ऑफ़ प्रोसेसर्स को भी विंडोज़ सपोर्ट करती है, एक से ज़्यादा प्रोसेसर्स को सपोर्ट करती है और मल्टीपल कोर्स को भी सपोर्ट करती है और प्रोसेसर्स के बीच में आर्बिट्रेशन भी कर सकती है, यानी कि जो कंप्यूटेशन है उनको अमंग प्रोसेसर्स डिवाइड भी कर सकती है विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम। रिसोर्सेज, मुख्तलिफ़ किस्म के रिसोर्सेज हैं, हर काम करने के लिए कोई ना कोई रिसोर्स यूज़ होता है। आपका एक प्रोसेस जो है वो एक रिसोर्स है, प्रोसेस के अंदर आपने स्क्रीन के ऊपर कुछ डिस्प्ले करना है उसके लिए कोई रिसोर्स यूज़ होता है, प्रिंटर पे कुछ डिस्प्ले करना है उसके लिए कोई रिसोर्स यूज़ करता है, फाइल जो है वो एक रिसोर्स है। तो रिसोर्सेज को नाम्स असाइन किए जा सकते हैं, रिसोर्सेज को एज एन ऑब्जेक्ट ट्रीट किया जाता है और रिसोर्सेज जो हैं वो कुछ लोकल भी हो सकते हैं और रिमोट भी हो सकते हैं। हो सकता है विद इन द कंप्यूटर आप कुछ रिसोर्सेज को एक्सेस करना चाहें और आउटसाइड द कंप्यूटर कोई इंटरनेट के ऊपर दूसरा कंप्यूटर है उसके अंदर कोई रिसोर्स है, आप चाहें तो उसको भी एक्सेस कर सकते हैं। तो उस चीज़ की भी सपोर्ट विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर मौजूद है। इसके अलावा मल्टीटास्किंग सिस्टम है, विंडोज़ जो है वो प्रीएम्प्टिव मल्टीटास्किंग को सपोर्ट करता है। प्रीएम्प्टिव मल्टीटास्किंग से जो मल्टीटास्किंग है वो एफिशिएंट हो जाती है और एसिंक्रोनस एग्जीक्यूशन भी सपोर्ट करता है। सर्टेन इनपुट आउटपुट ऑपरेशन ऐसे होते हैं जो कि एसिंक्रोनस चलते हैं, जिस तरह के साउंड का ऑपरेशन है, आपकी कंप्यूटेशंस भी चल रही हैं और साथ साउंड भी चल रही है, तो दोनों इस तरह के एसिंक्रोनस ऑपरेशन जो है उनको भी विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो सपोर्ट करता है। और डायनामिक प्रायोरिटीज़, यानी कि हर प्रोसेस को ऑपरेटिंग सिस्टम ने प्रायोरिटी असाइन की होती है। अब अगर प्रायोरिटी फिक्स्ड है तो उसके अंदर कुछ प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, उसके अंदर प्रॉब्लम स्टारवेशन की प्रॉब्लम आ सकती है। तो विंडोज़ जो है डायनामिक प्रायोरिटीज़ असाइन करता है कि प्रायोरिटीज़ जो हैं किसी प्रोसेस की बढ़ भी सकती है, कम भी हो सकती है ड्यूरिंग एग्जीक्यूशन। इसी तरह कम्युनिकेशन एंड सिंक्रोनाइजेशन, मल्टी जो टास्किंग सिस्टम होते हैं जिनके अंदर मल्टीपल प्रोसेसेस रन हो रहे हैं, मल्टी प्रोसेसिंग सिस्टम जो है उनको इस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। मल्टीपल प्रोसेसेस आपस में कम्युनिकेट करना चाहते हैं, सिंक्रोनाइज़ करना चाहते हैं, एक ने कुछ आउटपुट देनी है उसके बाद ही अगले प्रोसेस में चलना है, तो इस तरह से उनको सिंक्रोनाइजेशन की ज़रूरत पड़ती है, आपस में कम्युनिकेट करने की ज़रूरत पड़ती है, मैसेजेस पास करने की ज़रूरत पड़ती है। तो विंडोज़ इसके लिए भी नंबर ऑफ़ कंस्ट्रक्ट्स जो हैं वो सपोर्ट करता है आपस में मैसेज पास करने के लिए और कम्युनिकेशन के लिए और सिंक्रोनाइजेशन के लिए। सिक्योरिटी जो है ये भी एक इंपॉर्टेंट फीचर है। अक्सर कई ऑपरेटिंग सिस्टम जो होते हैं वो मल्टी यूज़र सिस्टम होते हैं, विंडोज़ भी of course multi user system है। तो हमें ज़रूरत होती है कि एक यूज़र का डेटा दूसरे यूज़र से हिडन रहे। कुछ विंडोज़ के पुराने वर्जन्स थे जिसके अंदर वो थे तो कुछ लिहाज से मल्टी यूज़र, लेकिन इतना अच्छी तरह से वो यूज़र्स के डेटा को नहीं प्रोटेक्ट कर सकते थे। लेकिन ये एंटी टेक्नोलॉजी के अंदर और उसके आगे वाले आने वाले कुछ वर्जन्स के अंदर एक अच्छा मल्टी यूज़र सिस्टम के तौर पे विंडोज़ सामने आया। उसके अंदर यूज़र्स का जो डेटा है वो हिडन है, ऑथेंटिकेशन यूज़ होती है, पासवर्ड्स यूज़ होते हैं, इंक्रिप्शन यूज़ होती है। एक यूज़र का डेटा दूसरे यूज़र को एक्सेस नहीं हो सकता अनलेस कि उसको एक्सेस करने के प्रिविलेजेस हो, अनलेस कि वो ऑथराइज्ड हो। अनऑथराइज तरीके से कोई एक यूज़र किसी दूसरे यूज़र का डेटा एक्सेस नहीं कर सकता और उस सिस्टम को ग्रेजुअली विंडोज़ ने बेहतर किया और इस वक्त काफ़ी स्ट्रॉन्ग किस्म की उसकी ऑथेंटिकेशन टेक्निक है जिसको कोई क्रैक करना, जिसको ब्रेक करना जो है बहुत मुश्किल है। अगर नामुमकिन नहीं तो हम कह सकते हैं कि बहुत मुश्किल है।